सारी महिलाएं सारे पुरुषों से शारीरिक रूप से कमजोर होती हैं। हर महिला को बच्चे चाहिए। महिलाएं जरूरत से ज्यादा भावुक और अतार्किक होती हैं, वो निर्णय नहीं ले सकती हैं। महिलाओं को लेकर ना जाने कितनी दफा हम ऐसी बातें सुनते हैं, कहते भी होंगे, बेसिस क्या है हमें नहीं मालूम। दूसरे शब्दों में कहें, हम महिलाओं को स्टीरियोटाइप करते हैं, उनके बारे में एक धारणा बना लेते हैं, जैसे महिलाएं अच्छी ड्राइवर नहीं होती, ये एक प्रचलित धारणा है, एक जेंडर स्टीरियोटाइप है। और अब इन्हीं gender stereotypes को तोड़ने के लिए Supreme Court ने सोलह अगस्त दो हज़ार तेईस को एक बुकलेट जारी की है। यानी अब से देश की अदालतों में फैसले और दलीलें देते हुए रूढ़िवादी शब्दों का प्रयोग नहीं होगा। इस manual में वैकल्पिक शब्द या तरीके भी बताए गए हैं। उदाहरण से आपको समझाते हैं। शुरुआत में हमने आपको महिलाओं के प्रति व्याप्त कुछ stereotypes बताए थे, उनमें से एक, सारी महिलाएं सारे पुरुषों से शारीरिक रूप से कमजोर होती हैं, को तोड़ते हुए कोर्ट ने बताया, पुरुष और महिलाएं शारीरिक रूप से भिन्न हैं, सभी महिलाएं शारीरिक रूप से पुरुषों से कमजोर नहीं होती हैं। किसी व्यक्ति की ताकत केवल उसके जेंडर पर निर्भर नहीं करती, बल्कि उनके पेशे, जेनेटिक्स, पोषण और शारीरिक गतिविधियां भी इसके मानक होते हैं। और इसी तरह से एक पूरी लिस्ट है जो इस तीस पन्नों की हैंडबुक में दी गई है। इसमें चालीस जेंडर स्टीरियोटिपिकल शब्दों के बारे में बताया गया है जो कानूनी कार्रवाई के दौरान आमतौर पर इस्तेमाल कर लिए जाते हैं, जैसे अफेयर। कोर्ट का कहना है कि शब्द की जगह शादी से इतर रिश्ते का प्रयोग होगा। करियर वुमेन एक और उदाहरण है। अदालती कार्रवाई में अब सिर्फ वुमन कहा जाएगा। ईव टीजिंग को सड़क पर यौन उत्पीड़न कहा जाएगा। हाउसवाइफ नहीं होम मेकर बोला जाएगा। अविवाहित माँ को केवल माँ कहेंगे। अच्छी पत्नी की जगह सिर्फ पत्नी और प्रोवोकेटिव क्लोथिंग या ड्रेस की जगह केवल क्लोथिंग या ड्रेस शब्द का इस्तेमाल होगा। नमस्कार, मेरा नाम दिव्यांशी सुमराव है। आप देख रहे हैं The Lallantop का महिलाओं से जुड़ा खास प्रोग्राम Zanana Republic. मेरे साथ हैं इंडिया टुडे की एग्जीक्यूटिव एडिटर, मेरी को होस्ट प्रीति चौधरी। प्रीति, एक बार फिर से आपका बहुत स्वागत है Zanana Republic में। आज के एपिसोड में हम बात करेंगे Supreme Court द्वारा रिलीज की गई हैंडबुक का जो gender stereotypes को चैलेंज करती है। अब प्रीति, महिलाओं को लेकर बने stereotypes के कुछ एग्जाम्पल्स मैंने शुरुआत में अपने दर्शकों को दिए। इस हैंडबुक में भी एक सेक्शन है अंडरस्टैंडिंग stereotypes. अब अगर इन्हें तोड़ना है तो इन्हें समझना पड़ेगा। मैं आपसे पूछना चाहती हूँ कि आपके मुताबिक ये stereotypes जो हैं, जो महिलाओं को लेकर बने हुए हैं, ये फंक्शन कैसे करते हैं? और कई बार ऐसा होता है कि इतनी डीप रूटेड कंडीशनिंग ये हमारी होती है, कई लोग भले ही ये कहते रहें कि no we are very much aware, हम तो महिलाओं की इज्जत करते हैं, हम तो महिलाओं के हक के लिए खड़े होते हैं, लेकिन फिर भी कई मौके ऐसे आते हैं जहां वो चूक जाते हैं और ये जो डीप रूटेड कंडीशनिंग है निकलकर बाहर आती है। आपके एक्सपीरियंस में अगर कुछ ऐसा हुआ है या फिर आप बताना चाहें कि कैसे ये फंक्शन करता है in our society, in our country.
हर लेवल पे फंक्शन करता है। एक तो ये बहुत बढ़िया बात है कि ये Supreme Court ने ये हैंडबुक निकाली है। मुझे लगता है ये हैंडबुक ना स्कूल्स में पढ़ानी जानी चाहिए, क्योंकि ये हमारे भीतर इनग्रेन्ड कर देते हैं बचपन से सर्टन stereotypes, और हमें पता ही नहीं चलता है। आप जब बड़े होते हैं फिर आपको थोड़ी अंडरस्टैंडिंग होती है कि ये जो शब्द, एक शब्द आप किसी चीज़ से अटैच कर लेते हैं, उसका इतना डीप कॉनोटेशन सोसाइटी में होता है कि फिर बाद में समझ आता है। फॉर एग्जाम्पल मैं आपको दूंगी, मैं अपना खुद का एक एग्जाम्पल देती हूँ। जब मैंने जर्नलिज्म करियर ज्वाइन किया था और मुझे पॉलिटिकल पॉलिटिकल बीट चाहिए थी, पॉलिटिक्स चाहिए था, बहुत सालों तक मुझे नहीं मिली, पर इवेंचुअली मुझे दी गई। और मुझे अभी तक याद है, मैं नाम नहीं लूंगी, जो मेरे एडिटर थे उस वक्त, अभी नहीं है यहाँ पर, आ, कहीं और पे काम करते हैं, उन्होंने बोला अरे she is too ambitious, और वो थोड़ा सा यूज हुआ in a negative way. Ambition अगर आप देखें, और ये चलिए मेरा करियर में यूज हुआ है, पर मैं आपको इसका एक वो भी दूंगी। अगर आप देखते हैं ना मैट्रिमोनियल कभी निकाल के देखिएगा, आपको if they don't want a woman who is working, आपको कहेंगे not looking for ambitious और करियर वुमेन। ये साफ वो लिख के देंगे not looking for ambitious और करियर वुमेन। क्योंकि क्या होता है ना, अगर आप एक अगर आप सिर्फ इसमें for women ambition is a dirty word, और अगर आप एम्बिशियस वुमन अगर आप बोलोगे uh, तो उसका इमीडिएट स्टीरियोटाइप है कि ये कुछ भी हद तक जाएगी uh, अपने एम्बिशन के लिए, ये घर में कभी टाइम नहीं देगी, इसको फैमिली ओरिएंटेड तो ये है ही नहीं, और uh, इसके लिए सब सिर्फ एम्बिशन है और ये कुछ भी करेगी उस एम्बिशन के लिए।
Yes. Hmm hmm hmm
एंड ये is considered somebody who is not, मतलब जो मैंने बताया फैमिली ओरिएंटेड नहीं है, जो वैल्यूज उनकी वीक है, वो वैल्यूज हर चीज सैक्रिफाइस कर देंगे अपने एम्बिशन को फुलफिल करने के लिए, जो बहुत गलत बात है। Because अगर आप देखें इसका उल्टा होता है, मेल के लिए ambition is seen as a good word, ambitious man, for woman it's a dirty word.
या
अब ये एक स्टीरियोटाइप है। इसमें आप उल्टा देख लीजिए, महिलाओं के लिए होता है होमली।
या
होमली अगर आप, चलिए हमने कुछ नहीं बोला, हम बोलते हैं homely, homely girl. Homely girl का मतलब क्या हुआ कि जो हाउसवाइफ बन के रहे। ये नहीं, होमली तो मैं भी हो सकती हूँ, मैं काम करती हूँ, पर मैं बहुत होमली हूँ भाई। मैं अपना घर में आ, मतलब मुझे बाहर जाना ज़्यादा पसंद नहीं है, काम के बाद घर में बैठती हूँ, अपने बालकनी में बैठ के अपने पौधों को देखती हूँ। मैं कोई भी एक्सक्यूज बना लेती हूँ कि मेरे को सोशलाइज ना करना पड़े। तो ये मैं होमली हूँ, पर मैं कभी होमली नहीं कहलाऊंगी, क्योंकि होमली की हमारा एक स्टीरियोटाइप डेफिनेशन है हमारे आ, हमारे समाज में, घरेलू, होमली, घरेलू।
हम्म घरेलू।
और अगर मैट्रिमोनियल में भी देखा जाए तो कोई जो हाउसवाइफ बनने को तैयार है, क्योंकि होमली का मतलब यही होता है ज्यादातर।
हम्म अब हाउसवाइफ नहीं, अब होम मेकर।
अब अब होम मेकर हैं। अब ये बहुत सारे इसमें स्टीरियोटाइप्स हैं और ये इतना इनग्रेन्ड होता है देवांशी कि हमें पता ही नहीं चलता है। फॉर एग्जाम्पल जैसे आ, जो क्लोथिंग हमने बात की, प्रोवोकेटिव क्लोथिंग, क्लोथिंग अगर आप प्रोवोकेटिव क्लोथिंग थी मतलब इस महिला ने she must have
in invite कर रहे हैं।
unwed, मुझे एक अनवेड मदर इतनी बार यूज होता है ये कि अनवेड मदर, अनवेड मदर, और अनवेड मदर मतलब आपके दिमाग में इतने सारी चीजें घूमने लग जाती हैं कि अरे जो सारा मॉरल इसमें बेंड आ जाता है। वही आर्ग्यूमेंट अगर आप अनवेड मदर कहें तो आपका पूरा एक मॉरल इस पे आप एक मोरालिटी थोप देते हैं, और अगर आप मदर कहें तो कोई फर्क ही नहीं ना, आपको क्या पता कि अनवेड है वेड है, जो भी फैमिली सिचुएशन है उनका अलग है। तो ये बहुत जब भी हम बचपन में थे, even cooking at home it is associated with only women, it is a stereotype, women cook. अगर if it would be a husband who is cooking it is an anomaly, क्योंकि आपको लगता है ये ऐसा तो होता ही नहीं है भाई, आ, मतलब ये थोड़ा होता है। तो बहुत सारे हैं जो एक और है that women are terrible drivers, हमेशा आप स्टीरियोटाइप है, हम हमेशा सोचते हैं। For example women are bad at finance, men are better at numbers, ये एक स्टीरियोटाइप है, पर most people will prefer a male C A than a female C A. पर ये बहुत सारे अभी ब्रेक होपफुली स्टीरियोटाइप धीरे धीरे करके शैटर करने पड़ेंगे आपको।
प्रीति, जब ये लीगल सिस्टम में चीज़ें आती हैं, इसमें कहा गया है, इसमें पूरा बताया गया है कि जब कोई डिसीजन देना होता है, कोई जजमेंट देना होता है, तब अगर जो जजेस बैठे हुए हैं वो इम्पार्शियल या ऑब्जेक्टिव लेंस से सारी चीज़ों को नहीं देखेंगे और मे बी इन स्टीरियोटाइप से कंफर्म करेंगे, क्योंकि ये शब्द बहुतायत में यूज़ हो रहे हैं, आ, हम हम पूरे प्रोसीडिंग्स में देखते हैं इन शब्दों का इस्तेमाल हो रहा है। तो जब जजमेंट देने वाले ही वैसे शब्दों का प्रयोग नहीं कर रहे जो उन स्टीरियोटाइप्स को जो हमारे समाज में है उन्हें चैलेंज करते हैं, तो इनजस्टिस होने की जो संभावना है वो बहुत ज़्यादा बढ़ जाती है। और Supreme Court ने साफ तौर पर कहा है कि हम उस इम्पार्शियल आई को, जो लॉ की इम्पार्शियल आई है, जो ऑब्जेक्टिव आई है, उसको बरकरार रखना चाहते हैं और तभी ये हैंडबुक रिलीज की गई है। अब मैं आपसे पूछना चाहती हूँ प्रीति, एक लीगल सिस्टम में आपको क्या लगता है कितना चेंज आ सकता है इस तरह की चीज़ों से, और फिर उस लीगल सिस्टम से हमारे समाज पर कितना असर पड़ सकता है, आप क्या सोचती हैं?
बहुत छोटी ये हैंडबुक ना सबसे पहले जो लोअर कोर्ट्स हैं ना उनको देना चाहिए। कभी कभार आप अगर ऑर्डर कॉपी पढ़ेंगे लोअर कोर्ट्स की, जो लोअर सेशंस जज होते हैं, आप खुद शर्मा जाएंगे, क्योंकि वो इतना ये जो सारे स्टीरियोटाइप से भरा रहता है। वो अनवेड मदर कितनी बार यूज होता है, प्रोवोकेटिव क्लोथिंग ये जजेस यूज करते हैं। तो अगर आप इसको लीगल सिस्टम से हटाओगे तो आपका कंप्लीटली जो परव्यू है वो ही बदल जाएगा। इमेजिन करिए अगर एक वकील है और उस वकील ने अपनी दलील पेश की है, और मान लीजिए अगर उसको पेश करनी है तो अगर वो इंस्टेड ऑफ अनवेड मदर वो मदर बोले, नजरिया ही बदल गया ना उसका। तो उनका जिसको आप अपना वो पेश कर रहे हैं, आपने वो मोरालिटी हटा दी है इसमें और ये सिर्फ एक लीगल परव्यू रखा है। तो अगर आप सिर्फ और ये सब मतलब at a level, if it starts from the legal perspective court, so hopefully it will trickle down. Yes. And I'm hoping these handbooks are given, like I said, ये, ये तो स्कूलों में पढ़ा देनी चाहिए।
और ये इतना, इसको अगर आप पढ़ना चाहते हैं, हम अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में इसका जो लिंक है वो छोड़ जाएंगे, आप इसको ज़रूर पढ़ें। तीस पन्नों की है, बहुत लंबी नहीं, लेकिन ये इतना डिस्क्रिप्टिव और इतनी इंपॉर्टेंट है कि सभी लोगों को ये पढ़नी चाहिए। और जो तमाम gender stereotypes को बात तोड़ने की बात ये करती है, वो होपफुली यहाँ से शुरुआत हो सकती है। और जब एक अथॉरिटेटिव जो बॉडी है वो ऐसी कोई चीज़ सामने लाती है तो डेफिनेटली उसका असर जो सोसाइटी है उस पर ज़रूर पड़ता है। बहुत बहुत शुक्रिया प्रीति कि आपने इस मुद्दे पर अपनी राय रखी। हम अपने दर्शकों से अब अगले हफ्ते मिलेंगे, तब तक के लिए आप जुड़े रहिए The Lallantop के साथ। बहुत बहुत शुक्रिया।